हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आपने ComfyUI अपनी Windows में कैसे इंस्टॉल करना है। तो ये बहुत इजी लेक्चर होने वाला है। आप पाँच मिनट में ComfyUI install कर लेंगे और आप भी एक नाम निहाद आर्टिस्ट बन सकते हैं। तो चले शुरू करते हैं। सबसे पहले जो आपको एक चीज़ चाहिए, आपको एक लैपटॉप चाहिए और आपको Windows 11 चाहिए क्योंकि Windows का tutorial है। सो let's start. तो सबसे पहले आप यहाँ पे अपना Google Chrome browser खोल लें। Google Chrome नहीं है तो Firefox खोल लें। अब यहाँ पे आपने लिखना है ComfyUI, बस एंटर। उसके बाद आपने ये GitHub का पहला पेज है, ये खोल लेना है। तो शुरू करते हैं। चलिए चलिए चलिए, नीचे जाते हैं, नीचे जाते हैं, थोड़ा सा और, थोड़ा सा और। ये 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 लिंक आ गया। अब आपने इसको डायरेक्ट लिंक टू download पे क्लिक करना है और आप यहाँ पर देखेंगे कि ComfyUI download होना शुरू हो गया है। अब थोड़ा सा वेट कीजिए, download जब तक खत्म होता है तब तक मम्मी पापा को हेलो हाय बोल लीजिए, थोड़ी गर्लफ्रेंड से बातें कर लीजिए या थोड़ी चाय शाय पी लीजिए। तो ये download होगा तो फिर हम आपके पास दोबारा आते हैं। तो भाई अब हमारा ComfyUI download हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे कि हम अपने डाउनलोड्स में जाएंगे। तो अगर आप यहाँ पर देखें डाउनलोड्स आ गए हैं और ये ये एक फाइल आई है ComfyUI की। अच्छा, अब ये रार फाइल है तो आपको सबसे पहले इसको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। एक्सट्रैक्ट करने के लिए आप राइट क्लिक करेंगे और अब आप क्लिक करेंगे एक्सट्रैक्ट ऑल पे। तो अब आप अगर एक्सट्रैक्ट ऑल पे क्लिक करेंगे तो एक्सट्रैक्शन शुरू कर देगा। तो अब अगेन थोड़ा सा वेट आपको और करना पड़ेगा। रुको ज़रा, सब्र करो, वेट करो, चल जाएगा अभी। तो भाई अब ये एक्सट्रैक्ट हो चुका है। तो अगर आप यहाँ पर देखें अब एक और नया फोल्डर बना है जो जिसपे लिखा हुआ है ComfyUI Windows portable Nvidia CO blah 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 blah. तो अब आपने क्या करना है, इसको ओपन कर लेना है। अब इसके अंदर एक और फोल्डर है, उसको फिर ओपन करना है आपने। और अब यहाँ पर आप देखेंगे दो फाइल्स हैं आपके पास, एक है रन सीपीयू और एक है रन एनवीडिया जीपीयू। ये बहुत इंपॉर्टेंट फाइल्स हैं। अगर आप मेरी तरह गरीब हैं तो आप क्लिक करेंगे रन सीपीयू पे, क्योंकि आप गरीब हैं, आपके पास पैसे नहीं हैं और आप जीपीयू अफोर्ड नहीं कर सकते। तो इसलिए आप क्या करेंगे, एआई को सीपीयू पर रन करेंगे। थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा बट स्टिल रन कर जाएगा। तो अब आप क्या करेंगे, रन सीपीयू पर क्लिक करेंगे। तो अब रन सीपीयू पर क्लिक करेंगे तो ये एक विंडो खोल देगा। अब ये क्या कर रहा है कि मेरा तो पहले से इंस्टॉल्ड है ना, तो मेरा तो ऐसे ही चल जाएगा। आप लोगों का क्या होगा कि आपका थोड़ी सी डिपेंडेंसीज कुछ इंस्टॉल करेगा, लेकिन जब जब सब जब सब कुछ कर लेगा तो आपका ऐसे एक क्रोम खोल देगा, उसके अंदर ही आपका ComfyUI चलना शुरू हो जाएगा। That's it, इतनी सी बात थी, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। बस अब आपके पास अगर थोड़ा सा ज़्यादा पैसा है और आपके पास एक एनवीडिया की जीपीयू है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे रन एनवीडिया जीपीयू पर। तो अब ये जीपीयू पर रन करेगा। तो भाई जीपीयू और सीपीयू में सिर्फ इतना फर्क होगा कि जीपीयू पर थोड़ा तेज रन करेगा, सीपीयू पर स्लो रन करेगा। That's it. तो भाई अभी ये सिर्फ जीपीयू पर रन कर रहा है, सही है, लेकिन एक बात का आपने ख्याल रखना है कि ये सिर्फ AMD की जीपीयू पर रन नहीं करेगा, ये सिर्फ एनवीडिया की जीपीयू पर रन करेगा। तो अगर आपके पास AMD की जीपीयू है तो आपको कोई और tutorial फॉलो करना पड़ेगा जो मैं अपलोड करूँगा।
कुछ ही दिनों में अब मैं AMD की जीपीयू का भी तरीका आपको बताऊंगा कि AMD की जीपीयू पर आपने कैसे ये रन करना है। तो अभी के लिए सिर्फ AMD Intel CPU पर रन करेगा या फिर एनवीडिया की जीपीयू पर रन करेगा, दैट्स इट. तो ये अब tutorial आपका कंप्लीट हो गया है। ये सिर्फ इंस्टॉलेशन tutorial था। अभी मैं आने वाली वीडियोस में आपको बताऊंगा कि आपने इसे यूज़ कैसे करना है, इस पर controlnet कैसे यूज़ करना है, इस पर आर्ट कैसे जनरेट करना है, इस पर AI videos कैसे बनानी है। बहुत ही क्रेजी होने वाला है आगे सारा। तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट ज़रूर कीजिए और आने वाली वीडियोस बेल आइकन भी प्रेस कीजिए। हाँ, आने वाली वीडियोस आके आपको पता चले कि आ गई हैं। सही है। तो अब हम यहाँ रैप अप करते हैं। होपफुली आपको video पसंद आई होगी। Tata, bye bye, take care.